नमस्कार दोफ्तों आप नया बिजनेस करना चाहते हैं और आपकी पाफ बजट नहीं है और जल्दी से आप अपने सपने को पूरा करना चाहते हैं तो आज हम आपको एक ऐसा बिजनेस बताएंगे जिसकी लागत मात्र 15 रूपए और इसका सेल कितने में होगा 160 रूपए और इस प्रोडक्त के इस समय बहुत ज़्यादा डिवांड है तिसे आप अपने घर पर बना सकते हैं इसमें ना तो कोई मसीन चाहिए ना तो कोई लेसंस चाहिए ना तो कोई कमरा चाहिए और ना तो आपको बहुत ज़्यादा सीखने की चरूरत है कुछ चीजें नहीं चाहि हैं और अगर आप इसे अपना brand बनाना चाहते ब्रांड बनां के popular करना चाहते हो भी आज हम बताएंगे क्योंकि दोफ्तो हमने इसी product से अपने product की career की सुरूआत किया था और आज मेरे पास 30 से 40 product है, तो दुफ़तों आप ऐसे इसको घर से कैसे करते। और फिर अगर आप इसे बड़े लेवल पे करना चाते हैं, तो बड़े लेवल पे कैसे करें। अपनी कंपनी कैसे रेजिस्टेशन करवाएं दुफ़तों भी हम बताएंगे, क्योंकि दो हजार बारा में हमने अपने company की शुरुआत किया, marketing की शुरुआत किया, तो दुफ तो एक खुश खबरी आप लोगों को बता दे, हमारे channel पर आपको चाय टायट के business मिलते हैं, और चारो टायट का business में handle करता हूं, हमारे family में handle handle होता है, इसलिए इन चारो टायट के business की आपको गहन जानकारी मैं पहली जानकारी आपको फार्माच हित्र के मिलेगी, फार्माच हित्र को मैं handle करता हूं, अपने product को कैसे बनवाए, प्रोड़क्त मार्केटिड वाई, प्रोड़क्त कौन सा लांच करे, और किस product की सबसे ज़्यादा market में demand है, किस group की हम दावा बनवाए, चाहे एलो पैथ ह आयरवेद हुआ, किस company से हम बनवाए, डवलु एचो company कौन से है, जी अपी certified company कौन से है, उफ प्रोड़क्त की हम quality कैसे दे, उफका trademark कैसे करवाय जाता, किस किस license की जरूरत पड़ती है, और फिर market में self team कैसे त्यार करे, यनि कि फार्माच्छेत्र की एटू जानकारी हम अ से पूछ के नहीं देंगे, इसके लिए आपको real जानकारी मिलेगे, दूफरा है, किराने से संबंदित, किराने से संबंदित हम wholesale का काम कैसे करें, retail का काम कैसे करें, या हम उसमें अपना brand add करना चाहते हैं, अपने brand की कैसे branding करें, बिना manufacturing unit डाले, वह भी बताएंगे, और उ देंगी हुआ, इसका हम अपना brand कैसे बना के करें, marketed why product कैसे launch करें, उसकी information आपको देंगे, और अगले चीज़ है दो तो जूता चपली, sport की business, इसको wholesale कैसे करें, retail कैसे करें, और फिर जूते को अपना brand कैसे बनाए, brand बनाने के लिए कौन कौन से procedure चाहिए, और क्या हम बिन manufacturing unit डाले, उतना profit ले सकते हैं, वही quality दे सकते हैं, इस सारी जानकारी अगर आपको चाहिए, इस चार च्छित्रों से संबने कोई भी जानकारी आपको चाहिए, इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस इसके लिए channel को subscribe करिए, हम से जुर जाएए, और जब भी इन चारो हो जाए, यह जिर जानकारी आपको यहां से मिल जाएगी, वह भी pure, real, सफल बनाने का मेरा अपना, हमने संकल्प लिया है, हम सारे दोस्तों को भी एक उद्योग पती बना देंगे, सब को business man बना देंगे, सब लोग छोटे पूजी से भी शुरू करें, बड़ी पूजी से ही सुरू कर सकते हैं, सब लोग अपने सपने को पूरा करें, यही मेरा उद्देश है, इसी उद्देश से इस चैनल की हमने शुरुआत की है, और आप लोगों तक सही सही जानकारी पहुंचालते रहेंगे, चुकि दोस्तों हमारे जानने में बहुत पारे ऐसे पहले लोग अक्सर आप हमारे चैनल पर अगर आप वीडियो देखें होगे, तो वहां देखें होगे, हम बिना मनुफैचरिंग इन्हें डाले बताते हैं, कि आप बना सकते हैं, क्वालिटी वेस का प्रोड़क्त कैसे बनाएं, कम पूजी में, ओ फारी चीज़े सेयर करें, तो चलिए यह मांगें के भीया हमें एलो वेरा जल दे दीजेए, नहीं, आप उससे कहेंगे कोई ब्राफ नाम देगे, कोई ब्रांड नाम अगर उससे आप कहते हमें ऐस आधेंट प来दा निलता जीफ प्र्डूर्ट में उसको जदा प्रॉफित होता तो वही देठा लेकिन आपने नाम से तो यही नाम से देगा, उसके पास होगा तो देगा, नहीं उसके पास होगा तो नहीं देगा, तो आप जाने के क्या निकल काया, नाम निकल काया, अब यसे कोई नाम रख सकते हो, कोई भी नाम आप रख सकते हो, लेकिन अगर आपने इसको ब्रांड बनाना है, तो इसको ट् पी इंडिया पे सारे product registered trademark होते हैं यहीं पे जाके सर्च किया जाता है जैसे आपने premium नाम चवाइस किया तो premium नाम आप वहाँ पे डालेंगे search करेंगे तो बता देगा इस नाम से पूरे इंडिया में है की नहीं है अगर है तो आप मत रखिए दूफरा रखिये तो वहीं पर आपको फिलेक्षन होता वहीं से आपको टेड़ मार्क का मिलता है तो पहले क्या होता था दोफतों जब हमने 2012 में अपने प्रोड़क्ट को टेड़ मार्क करवाया था तो उस समय मिलता था T.E.M. आप देखें होगे लिखा होता है T.E.M. लेकिन ए T.E.M. कितने दिन के लिए मिलता था पांस साल के लिए लेकिन इस सिस्टम हट गया अब आपको आर मिल जाता है तुरंत से एक महिने के बाद आप आर लिख सकते हैं उनके माध्यम साब करवा सकते हैं या नहीं कहने का मतलब आपको प्रोड़क्ट ट्रेडमार करवाना है बस यहीं पर जो पैसा लग तो आपने प्रोड़क्ट ट्रेडमार करवा लिया अब आपको और क्या आता है सामने निकल के कोई समान आप लेके जाते हैं उसके पहले उसके product की piking और design पर जाएगा तो दूफरा अहम बात जो निकल काते है piking और design और तीसरी चीज़ जो निकल कराती है जो होना चाहिए product में वो product की quality raw material अगर आपको सफलता लेनी है तो product की piking quality और उसके product की compromise मत करिएगा कभी भी quality से piking design और quality से कभी compromise मत करिएगा दूफरा होता है rate rate तो आप down हो सकता है दूफरा उपर नीशे हो सकता है बाफूफ में आप deal discount दे दे बास और कुछ नहीं चाहिए इतने चीज़े आपको चाहिए अब आपके पास product आता है product को कुछ interaction पड़े होते हैं जैसे वो होता है packaging rule एक packaging rule भी होता है वैसे यह सब लिखना पड़ता है यह लो वेरा जेल है तेरे वेला जेल में कितना ग्राम पाया जाता है इसके फायदे क्या है इसके side effect क्या है manufacturing date क्या है बाइस नंबर क्या है इसकी expiry क्या है बनाया account है उसका address सब कुछ देना पड़ता है ना क्योंकि यह लोग use करेंगे हो सकता उनको कोई नुक्सान कर जाए तो किसके उपर complain करेंगे आपके उपर इसलिए सारे packaging rule का interaction होता है अगर यह चीज़े आप घर पे बना रहे हैं तो यह सारे चीज़े आपको करन जाते हैं यह करना होता है अगर इसको आप घर पे बनाना है यह लोगे रजल तो घर पे बनाने के लिए आज मैं यह लोगे रजल की बात कर रहा हूं यह अपना brand हमने शुरू गिया था तो दो इसी तरह से आपको प्लास्टिक की भी कांच की भी आपको मार्केट में मिल ज सकते हैं किसी प्रिंटर के यहां छपवा सकते हैं पर इस तीका लगा देना अब और क्या करना है इस पर देखें सील पैक लगा है इसी तरह से सील पैक इसी साइज का जहां से आप डिबल लेते हैं वहीं पर आपको सील पैक मिल जाएगा तो सील पैक इसी साइज का आता है और इसको कुछ नहीं करना है। आप इसमें फो गराम भर दीजिए, एस सो गराम रखा है इसमें, सो गराम भरने के बाद सेल पैक इस पर रखिए, अब आपके इसकी मसेन भी आती है, मसीन आठ हजार, दस हजार की आती है, कोई जरूर्टत नहीं, आपके घर में प्रेस है, प इसके बाद दोस्तों यह डिब्बे की बाद कर लें, इस तरह पे आपको एलो वेरा डिब्बा छपा छपाया मार्केर में मिल जाएगा, लेकिन इस पे आपका ब्रांड नहीं पड़ा होगा, अगर आप अपना ब्रांड नेम से छपवाना चाहते हैं, तो कहीं भी जहां प आपको छपा छपाया हो गया, अब प्रोड़क्ट की क्वाल्टी, यह तो आपको अगर अपना घर पे, अब जिल निकालना हुआ, जिल निकालने का बड़ा आसाम तरीका, एक छोटी से मशीन आती हो, ऐसे निकाल सकते, नहीं तो अगर आपको अभी ऐसे शुरुआत ही करन है, तो उपर का छिलका निकालिए, अंदर का जो गुजा है, उसे निकालिए, और कपड़ा लिजी, उसमें रगड के निकाल दीए, एक दम प्यूर वेस्ट क्वाल्टी, नेच्रॉल, कोई मिक्स नहीं, इस तरह से आप पैक करिए, अभी मार्केट में अपना ब्रांड बन बनवाना चाहते हैं, तो भी बनवा सकते हैं, लेकिन वहाँ पे आपको 1530 बनवाना होगा, कितना? 1530, अब 501000, अब इस पर डिपेड़न, तो लेकिन यह दूफरी कमपनी से बनवाना पड़ेगा, अब यह कमपनी कहां मिलेगी आपको, मैं भी परवाइड कर सकता हूं, ले आपके सारी लिस्ट कमपनियों की आ जाएगी, जी, अपी, सैटेफाय, डवल, वेच, जंपी, साइट, कमपनियों का नाम आ जाएगा, अब किसी एक कमपनी पर आप किलिक करिए, कमपनी पे किलिक करने के बाद उनकी साइड बे जाएगी, उनको कॉंटेक्ट, नमबर, जब आप वहाँ जाकर के विजिट करेंगे, तो आप देखेंगे किस-किस कमपनी का बन रहा है, एक तो वहाँ पर यह अनुबह होगा, दूफरे यार आपके अंदर आज मिश्वास बढ़ेगा, यार यह लोग भी तो हमारी तरह रहे होंगे, यह लोग भी तो कमपनी डाल पे, हमने विजिट किया, वहाँ पे 15 दिन हमने भी ताया था, हर एक कमपनी डेली जाते थे, कमपनी में बड़ा हमारा आथ मिश्वास बढ़ा रात, इच्छा ही नहीं करती तो मैं आउँ, एक कमपनी में विजिट करता था, जानकारी लेता था, कितने मियां बनता है, कैसे बनता है, फिर उफ कमपनी में जाता है, तो हमारे अंदर ही फीलिंग होती है, इन्होंने कमपनी डाला है, तो एक दिन मैं भी कमपनी डालोगा, तो वहाँ से आथ मिश्वास दुफ्त बढ़ता है, और एक चीज़ सीखने को मिलता है, कि हम जो प्रोड़क्ट बनवाने जा तो दोफ्तों पंदरा दिन हमने कि अब बड़ा अच्छा लगा, इच्छा ही नहीं कहा रहती आ जाएं, तो दोफ्तों आप जब वहाँ जाएंगे तो इससे आपका आद्म बिस्राग बढ़ेगा, आपके अंदर एक फीलिंग आएगी कि यार मैं भी एक दिन ऐसी कमपनी डालूगा, और वहाँ पे नॉले में, तो जब आप वहाँ विजिट करेंगे, विजिट करने के बाद इसी तरह से दोस्तों मैंने हिमाचल पर देफ विजिट किया, देहरा दून हरिद्वार विजिट किया, जहां बड़ी बड़ी कमपनीया सब है, ना मनुफेक्टरिंग पर है, और उसे आपको वहाँ पे एक चीज़ा और मांगागा है, जी एस्टी नमबर, यह चाहिए, अब जी एस्टी नमबर फ्री आपकॉस्ट है, इसे खुद आप अपलाई कर सकते हैं, लेकिन ऐसा करने से कही मिस्टेक हो सकता है, तो जो फ्रे टेक्स में एडवोकेट ह होते हैं, उनके मांदम से आप इसे ले सकते हैं, तो जी एस्टी नमबर चाहिए, यह चाहिए, बाकि यह जो पाइकिंग का आप देखने हैं, इस सारी चीज़े, यह आपको कुछ नहीं आदेना पड़ेगा, पाइकिंग माटेरियल, पाइकेजिंग रूल्स क्या है, यह फेस्वाफ से अच्छा लगता है, जिस कंपनी का एलो वेरा फेस्वाफ अच्छा लगता है, एक पीश खरेट के लेके चले जाईएगा वहाँ पे, अब आप उनको बता जाएगी, तो सेम उसी तरह से थोड़ा से हटके, सेम तो कलर नहीं दे सकते हैं, लेकिन उससे अच् जाएगा, आप एक हजार बनवाना चाहते हैं, पांसु बनवाना चाहते हैं, दू हजार पीश बनवाना चाहते हैं, सोय मलका बनवाना चाहते हैं, पचास से मलका, कितने का आप बनवाना, जितने का आप बनवाना, उतने का आप डील हो जाएगी, हाँ, जितनी बड़ी ब की फाइनल दील हो जाएगी उसके पीश से पचीश दिन बाद यह आपका जो आड्रेस आपने लिखाया है उसी आड्रेस पर आपका माल दिलवर हो जाएगा फट चांप इतना टाइम लगेगा अगली बार से एक हपते के अंदर आपके यहां माल आ जाएगा क्या आजाएगा आपके यहां एक हपते के बाद बन के आजाएगा बस अब लाईए अब इसे आप दुकानों पर जाके खुद वेचिए या सेल्फ टीम तयार करके वेचिए मार्केट का अनुभो लीजिए मार्केट का अगर यही चीज़ आप मनुफैचरिंग उनिट करके डालते तो जैस क्क तो के सकते हैं तो ज्यवेचर या क्वाल्टी घटिया पाई गए तिस प्रोड़ुक्त को मैं रिटन्कारवा आपके वूपर के खर दूंगा यह agreement होता है, आप कर सकते हैं, दूफरी चीज, दूफरी चीज दूफतों, आप हमेशा quality waste कराना, कभी भी आपका quality best होगी, तो आपका product कभी भी फेल नहीं होगा, तो दूफतों, अगर यही चीज, आप manufacturing unit करके डालते, तो किपना खर्चा आता, सबसे पहले आप जमीन लेते, जमीन के बाद उसमें आप कुछ plant अपना तयार करवाते, plant तयार कराने के बाद आप machine लाएंगे, इस्ट्रा raw material रखना पड़ेगा, packaging रखना पड़ेगा, डिबबा इस्ट्रा, सब कुछ इस ट्राक में आपको रखना पड़ेगा, उसके साथ-साथ एक manufacturing experience टीम चाहिए, कुछ worker चाहिए, आपको उसी हिसाब से बड़े license भी लेने पड़ेगा, विजली connection भी कराना पड़ेगा, यह एक छोटे भी unit डालेंगे, तो भी आपका पैसा लागे, तभी पैसा लागे, लेकिन एक कम पूजी में आप कर दे रहें, तिसी लिए मैं कहता हूँ दोफ्तों, आप अपना plant डारने के बजाए, जो लोग already 20 साल, 25 साल से product की manufacturing कर रहे हैं, क्यों ना हम उसे बनवा के करें, और आज multinational company आज के बाद आप कभी notice करिएगा, आज के बाद multinational company आभी marketed by product कर रहे हैं, उन्हीं से बनवा के कर रहे हैं, मैंने भी दोफ्तों शुरू किया था marketed by product से ही, पहले तो इसको मैंने शुरू किया बेचा था, फिर इसको हमने बनवाने लगे, तो दोफ्तों इस धंग से आप कर रहे हैं, अब इन business में कभी भी आपको शुरू करना है, कोई भी information चाहिए, कोई भी जानकारी चाहिए, आप तुरंट comment section में पूछिए, वो जानकारी हम आपको provide कर देगे, फिर मेरा एक ही उद्दे से सब लोग अपना business करें, और अपने सपने को पूरा करें, चलिए मित्रों, अगर आपको ये वीडियो लगा है कि नई वीडियो में 100% फत्ता है, और हमें इससे सुरू करेंगे, तो हम जुड़े रहेंगे, और दूफ्रे को भी help हो फत्ता है, द आपको अच्छी जानकारी मिले, वो भी अपने सपने को पूरा करें, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में